साथियों नमस्कार, मैं हूँ नीरज पटेल और आप देख रहे हैं National_Janmat। यादव कुर्मी जनरल में डालो, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, तमाम लोग ट्विटर पर ट्रेंड कराने की कोशिश कर रहे हैं। कौन लोग ट्रेंड कराने की कोशिश कर रहे होंगे, इसका उत्तर आप अपने आप से खोज लीजिए। इसलिए क्योंकि पिछड़े वर्ग की अन्य जातियाँ तो ये ट्रेंड करा नहीं सकती। हालाँकि जो कुत्सित सामंतवादी और जन्मजात श्रेष्ठता की मानसिकता से घिरी हुई जातियों के लोग इसको ट्विटर पर ट्रेंड कराने की कोशिश कर रहे हैं, वो इस बात का भी ध्यान रखते हैं कि कुछ फर्जी आईडी जो इन दोनों जातियों के इतर बैकवर्ड की अन्य जातियों की टाइटल रखने वाले नाम हैं, उनसे आइडिया बना करके भी कुछ एक ट्वीट करवाए गए हैं। लेकिन जब सारे ट्वीट्स को आप गौर से देखते हैं तो समझ में आ जाता है कि केवल दो मानसिकता यानी कि सामंतवादी और जन्मजात श्रेष्ठता की मानसिकता से घिरे हुए लोग ही बैकवर्ड की अन्य जातियों को इन दो जातियों के खिलाफ माहौल तैयार करवाने के लिए इस तरह का ट्रेंड करवा रहे हैं। मतलब सवर्ण समाज की जातियों को बहुत तकलीफ है कि पिछड़े वर्ग में किसका हिस्सा कौन खाए जा रहा है। तो मेरा सवाल ये है कि अगर इतनी ही तकलीफ है तो फिर जातिवार जनगणना से सरकार और सवर्ण डोमिनेटेड राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ को तकलीफ क्यों है? जातिवार जनगणना करवा लो, सब कुछ साफ हो जाएगा कि वास्तव में देश के संसाधनों पर कौन कब्जा जमाए बैठा है। खैर, मैं अपनी मूल बात पर आता हूं। यादव कुर्मी जनरल में डालो, इस पूरी बातचीत से आपको समझ में आ गया होगा कि आपके खिलाफ नफरत का ये माहौल बनाने के लिए बैकवर्ड की अन्य जातियों के लोग आगे नहीं आए, सवर्ण समाज की कुछ खास जातियों के लोग आगे आए। अब सवाल यह है कि कौन सी वो जातियाँ हैं जो जिनको इन दोनों जातियों से मिलकर के तकलीफ है। हैरत की बात देखिएगा कि सवर्ण समाज की कुछ जातियों को यादव कुर्मी को मिलाकर के तकलीफ है, वो इन दोनों जातियों के खिलाफ बैकवर्ड की अन्य जातियों को भड़काने की कोशिश कर रहे हैं। इनके आगे बढ़ने से, इनके अधिकारियों को देख करके, इनके विधायकों सांसदों को देख करके, इनकी तरक्की देख करके उनको तकलीफ है। दूसरी हैरत की बात यह है कि इनको आपस में ही एक दूसरे की तरक्की को देख करके तकलीफ है। सोचिए, आपका दुश्मन कोई और और आप दोनों एक दूसरे के, के दुश्मन। राजनीति को परे रख दिया जाए, क्योंकि राजनीति तो आपस में बैर कराती ही कराती है। तमाम ऐसी पार्टियाँ जो भारतीय जनता पार्टी को प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष समर्थन कर रही हैं, या ये कह लें कि भारतीय जनता पार्टी की ऑक्सीजन से साँसें ले रही हैं, उनके एजेंडे में शामिल है कि वो कुर्मियों से यादव का विरोध दिखाएँ, तभी उनकी राजनीतिक दुकानदारी सेट रह पाएगी, और यादवों से कुर्मी का विरोध दिखाएँ।
यहाँ भारतीय जनता पार्टी की कुटिल राजनीति देखिए, भूपेंद्र यादव को आगे करके उनको यादव का चेहरा बताने की कोशिश कर रही है बीजेपी और अपनी पिछलग्गू पार्टी से और उसके समर्थकों से यादव समाज का विरोध इसलिए कराती रहती है ताकि ये दो मजबूत समाज एक साथ ना आ पाएं। इससे भारतीय जनता पार्टी का फायदा क्या है? फायदा यह है कि ये दोनों आपस में लड़ें और उनका सवर्णवाद भारतीय जनता पार्टी और संघ में पल्लवित पुष्पित होता रहे। पिछड़े वर्ग की अन्य जातियों को इसलिए भड़काने की कोशिश की जाती है कि यही जातियां अपेक्षाकृत देखें अगर सवर्णों से तो सक्षम नहीं है, लेकिन अपेक्षाकृत पिछड़े वर्ग में कुछ सक्षम है, क्योंकि संख्या भी ज़्यादा है। संख्या ज़्यादा होने की वजह से पढ़े लिखे ज़्यादा हैं, तो स्वाभाविक है नौकरियों में या राजनीति में अन्य लोगों से ज़्यादा हैं। तो ज़्यादा होने की वजह से लड़ाई भी लड़ते हैं, संघर्ष भी करते हैं, लिखते पढ़ते भी हैं और समाज की आवाज़ को भी लोगों के बीच में पहुंचाते हैं। जब पैसे देने की बात आती है तो स्वाभाविक तौर पर जो सक्षम भाई होगा वो आंदोलनों में खर्च भी कर सकता है। तो इन जातियों को आंदोलनों से अलग थलग करने के लिए, पिछड़े वर्ग के मूवमेंट से अलग थलग करने के लिए पहले एक सुगुफा छोड़ा गया, ओबीसी में क्रीमी लेयर लगा दिया गया। उससे क्या हुआ, ओबीसी का जो संपन्न तबका था, जो लड़ सकता था, बस लगाने के लिए पैसा खर्च कर सकता था, अच्छा वकील कर सकता था, कोर्ट में जिरह कर सकता था, फेसबुक सोशल मीडिया के माध्यम से विरोध कर सकता था, उस लड़ने वाले भाई को क्रीमी लेयर बता करके आपसे अलग थलग करने की कोशिश की। तमाम सारे लोग जो ये मान लेते हैं कि मेरे बे, बेटे को, चूंकि मैं फर्स्ट क्लास ऑफिसर हूं, इस वजह से मेरे बेटे को रिजर्वेशन नहीं मिल सकता, वो मान के चलते हैं कि अब मैं ओबीसी नहीं रह गया हूं। लेकिन पिछड़े वर्ग में तमाम सारे ऐसे लोग हैं जिनके बच्चों को पता है कि आगे रिजर्वेशन नहीं मिलना है, फिर भी इस वर्ग के हक हुकूक की लड़ाई लड़ रहे हैं, क्योंकि रिजर्वेशन महज नौकरियों के लिए नहीं है, मतलब केवल नौकरी मिल गई तो उससे सब कुछ हो गया। रिजर्वेशन का एक मतलब राष्ट्र निर्माण की प्रक्रिया भी है, क्योंकि राष्ट्र किसी सीमा से मिलके नहीं बनता, बल्कि इंसानों से, यानी कि उस देश के नागरिकों से मिलकर बनता है। इस देश की बहुसंख्यक आबादी को ही आरक्षित वर्ग कहा जाता है। आरक्षित वर्ग जब साधन संपन्न बनेगा तो स्वाभाविक है राष्ट्र का निर्माण होगा। इसलिए मैं कहता हूं कि जो लोग जातिवार जनगणना या आरक्षण के खिलाफ हैं वो राष्ट्र निर्माण की प्रक्रिया में बाधक बन रहे हैं। पिछड़े समाज की अन्य जातियों को, पहले तो इन दोनों जातियों को आपस में समझने की जरूरत है। देखिए, मैं स्पष्ट तौर पर कह रहा हूं कि राजनीति को साइड में रख दीजिए, इसलिए क्योंकि कुर्मी को कुर्मी मुख्यमंत्री चाहिए, यादव को यादव चाहिए, मौर्य को मौर्य चाहिए, अन्य जातियों को, निषादों को अपना मुख्यमंत्री चाहिए, जो संभव नहीं है। भारतीय जनता पार्टी यही चाहती है। कांशीराम साहब ने पहले विभिन्न जातियों के नेता खड़े किए। अब उन नेताओं ने अपनी अपनी जाति की पार्टियाँ या यूँ कह लें दुकानें खोल ली हैं। तमाम राजनीतिक दल जो दबाव की राजनीति करते हैं, उससे मैं सहमत हूँ कि कम से कम उसकी बदौलत उनके समाज को कुछ हिस्सेदारी मिल जाती है। लेकिन ऐसे समाज जिनसे पहले पहले से ही 25, 30, 35 विधायक चुन करके आ रहे हैं, उनके नाम पर राजनीतिक रोटियाँ सेकने वाली पार्टियों को दलाल ना कहा जाए तो क्या कहा जाए। कुल मिलाकर के पहले इन दोनों जातियों के लोगों से मेरा अनुरोध है कि आपस में एक दूसरे के लिए नफरत ना पालें, किसी की राजनीति को सजाने के लिए एक दूसरे को गालियाँ ना दें। कुर्मी समाज के लोगों से अनुरोध है कि पार्टी को साइड में रखते हुए पहले प्लॉट खाली करवाने की कोशिश करें। आपका प्लॉट दूसरे के कब्जे में है, आप पहले ही लड़े जा रहे हैं कि तुम हमारा हिस्सा ज़्यादा खाए जा रहे हो, हम तुम्हारा हिस्सा ज़्यादा खाए जा रहे हैं। यादव समाज के लोगों से भी अनुरोध है कि पहले से ही कुर्मी और मौर्य पर किसी खास पार्टी के लेबल मत लगाइए। तमाम वो जागरूक लोग जो भारतीय जनता पार्टी और उसकी नफरत की राजनीति को पसंद करते भी नहीं हैं, लेकिन यादव समाज के तमाम टाइटल लिखे हुए फेसबुक प्रोफाइल से या ट्विटर प्रोफाइल से सीधे सीधे कुर्मी और मौर्य को भाजपाई बता दिया जाता है। इस तरह की नफरत फैलाना बंद करिए, सामाजिक प्लेटफॉर्म पर एकजुट होइए। ये सोचिए कि अगर सब कुछ बिक गया तो फिर जब नौकरियाँ ही नहीं रहेंगी, क्योंकि निजी क्षेत्र में तो आरक्षण मिला हुआ नहीं है, तो जब आरक्षण भी नहीं रहेगा तो स्वाभाविक तौर पर लड़ाई किससे लड़ोगे, कौन कम कौन ज़्यादा की लड़ाई किससे लड़ोगे। केवल कुर्मी यादव ही नहीं, पिछड़े वर्ग की अन्य जातियों को भी समझने की ज़रूरत है कि उन जातियों को आपसे अलग करने की कोशिश की जा रही है जो आपके भाई आपके लिए लड़ाई लड़ सकते हैं। लेकिन यहाँ पर यादव समाज के लोगों को खास तौर से ये बात समझनी चाहिए, इसलिए क्योंकि उनकी सत्ता कई बार आई है और आगे भी जिसकी सत्ता बैकवर्ड में आने की ज़्यादा उम्मीद है वो यही बिरादरी के लोग हैं। इसलिए आप ये अगर समझोगे कि हम बड़े भाई हैं तो बड़े भाई को वो बड़प्पन दिखाना चाहिए। अपने अन्य छोटे भाई निषाद, विश्वकर्मा, तेली, कश्यप, कुर्मी जो भी हैं, उन तमाम भाइयों को पर्याप्त प्रतिनिधित्व उनकी संख्या के हिसाब से आपको देना पड़ेगा। नहीं तो भारतीय जनता पार्टी, दक्षिण पंथ, हिंदुत्ववादी ताकतें मंदिर हिंदू मुस्लिम में उलझा करके स्वाभाविक तौर पर आपके खिलाफ भड़का करके राजनीतिक रोटियाँ सेकते रहेंगे। मैं बार-बार कह रहा हूँ कि मुख्यमंत्री एक ही जाति का व्यक्ति बनेगा। हर जाति का व्यक्ति ये सोचे कि हमारी जाति का मुख्यमंत्री बन जाए, फिर से आप सांप्रदायिक ताकतों को मजबूत कर रहे हैं। लेकिन जिस भी जाति का मुख्यमंत्री बनेगा, अगर पिछड़े वर्ग से बनता है या दलित वर्ग से बनता है, तो इनकी जिम्मेदारी हो, होगी कि पूरे बहुजन समाज के प्रतिनिधित्व का, हिस्सेदारी का ख्याल रखें। कुल मिलाकर के सोशल मीडिया पर चल रहे इस तरह के कैंपेन को बहुत करीब से समझिए, क्योंकि चुनाव आते जैसे जैसे नजदीक आएगा इस तरह के दुष्प्रचार शुरू होंगे। यादव को कुर्मी से लड़ाया जाएगा, कुर्मी को मौर्य से लड़ाया जाएगा, अन्य बिरादरियों को इन तीनों बिरादरियों से लड़ाया जाएगा। आपसी सिर फुटौवल में दूसरे लाभ ले जाएंगे। और हां, इस वीडियो को देखने के बाद ये उदाहरण मत दीजिएगा कि मैं इस समाज का हूं, मुझे इस समाज के व्यक्ति ने धोखा दे दिया। ये सोचिएगा कि कौन जाति तो छोड़ दीजिए, एक ही परिवार में क्या भाई भाई से सबकी बन रही है, क्या भाई भाई का दुश्मन नहीं है? इसलिए एकाध उदाहरणों को लेकर के किसी समाज पर टिप्पणी करना उचित नहीं। देखते रहिए नेशनल जनमत, जागरूक और सजग बने रहिए। जय विज्ञान, जय संविधान, जय लोकतंत्र। धन्यवाद।
तो अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और उस बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें, जिससे जो मेरे न्यू वीडियो हैं वो आप देख सकें।